बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सारे वुंड हीलिंग के MCQS पढ़ेंगे। सबसे पहले ये कि जो रिपेयर होती है ना किसी भी इन्फ्लामेटरी प्रोसेस की, वो 24 आवर्स के बाद स्टार्ट हो जाती है। अब एक पेशेंट है, उसकी फिंगर पे कट लगा है और जो सबसे पहले स्किन की लेयर हील करती है that is stratum बेसालिस। और कोई भी ऐसा वुंड जो कि सर्जिकल इंसिजन के बाद या सर्जिकल एक्सीजन हुई थी किसी पेशेंट की, तो कैसे हमें पता चलता है कि ये क्लियर वुंड था? तो स्कार से हमें पता चलता है कि ये क्लियर वुंड था। ओपन वुंड के अंदर जब हीलिंग हो रही होती है, कोई भी अगर ओपन वुंड है उसकी हीलिंग होगी तो उसमें जाइंट सेल्स इंक्लूड नहीं होते हैं। सिस्टमिक फैक्टर जो वुंड हीलिंग को डिले कर देता है that is diabetes. Diabetes वाले पेशेंट्स के अंदर पुअर वुंड हीलिंग होती है और ये एक सिस्टमिक फैक्टर है। कॉर्टिसोल वुंड हीलिंग को प्रमोट नहीं करता है। मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ किसी भी वुंड की थ्री मंथ्स में हमें मिल जाती है। अब एक पेशेंट थी, उसकी हिस्ट्रेक्टमी हुई, फ़ैनलस्टीन इंसिजन उसको लगा था और सीरोसैंग्वस डिस्चार्ज हो रहा है उसका तीन दिन के बाद भी, मतलब हिस्ट्रेक्टमी हुई है, फ़ैनलस्टीन इंसिजन था और इंसिजन के तीन दिन बाद तक वहाँ से डिस्चार्ज हो रहा है, तो कॉज होगी वुंड डिहाइसेंस। अब एक पेशेंट है, उसका एनीमिया उसको हुआ हुआ है, सॉरी हीमोग्लोबिन उसका फाइव है, ग्लूकोज उसका वन थर्टी है, क्लियर वुंड है, गैपिंग भी है, तो वुंड हीलिंग डिले होने की वजह जो है वो एनीमिया होगी, क्योंकि हीमोग्लोबिन जब कम होता है तो उसकी वजह से भी वुंड हीलिंग डिले हो जाती है, क्योंकि उसका ग्लूकोज ठीक है, डायबिटीज़ नहीं है उसे, तो वुंड हीलिंग डिले होने की वजह एनीमिया है। अब वुंड कॉन्ट्रैक्शन जो होती है ना, ये मेजर डिफरेंस बनाती है प्राइमरी और सेकेंडरी इंटेंशन की हीलिंग में। अगर प्राइमरी और सेकेंडरी इंटेंशन की हीलिंग का जो मेजर डिफरेंस है ना, वो वुंड कॉन्ट्रैक्शन है। और जो सेकेंडरी हीलिंग के अंदर जो हमारे पास जो इंपॉर्टेंट सेल्स होते हैं ना, वो भी आपके मायोफाइब्रोब्लास्ट होते हैं, ठीक है। सेकेंडरी हीलिंग के अंदर जो इंपॉर्टेंट सेकेंडरी इंटेंशन वाली जो हीलिंग होती है उसमें जो इंपॉर्टेंट सेल्स होते हैं वो मायोफाइब्रोब्लास्ट होते हैं, और जो वुंड कॉन्ट्रैक्शन होती है ना वो भी मायोफाइब्रोब्लास्ट कराते हैं। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स लीस्ट अफेक्ट करते हैं वुंड हीलिंग को। इसी तरह से जो प्रोटीन डेफिशिएंसी होती है वो भी लीस्ट इंपॉर्टेंट होती है वुंड हीलिंग की में। एंजियोजेनेसिस जो वुंड हीलिंग में होती है वो वेजेफ से होती है, जो कि vascular endothelial derived growth factor होता है। किलॉइड एक ऐसा स्कार होता है जो कि जिसकी इवर्टेड मार्जिन्स होती हैं, ये बियॉन्ड the wound margin फैल जाता है, एनलार्ज होता है, नोड्यूलर होता है, इसमें फाइब्रोब्लास्ट भी ज़्यादा होते हैं और इसमें कॉलेजन भी ज़्यादा होता है। और इसके सिनेरियो में दिया हुआ होगा कि एक ब्लैक एथलीट पेशेंट है और उसको थर्ड डिग्री बर्न हुआ है और उसको किलॉइड डेवलप हो गया है। पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन डिले करती हैं वुंड हीलिंग को, क्योंकि आपका कॉलेजन डिस्ट्रॉय हो जाता है। किसी भी पेशेंट का कोई ऑपरेशन हुआ और उसके बाद उसकी जो वुंड हीलिंग थी वो डिले हो गई है क्योंकि उसका कॉलेजन डिस्ट्रॉय हो जाता है। और रिमॉडलिंग ऑफ टिश्यूज़ में सबसे ज़्यादा मेटालोप्रोटीनेजेस इन्वॉल्व होती हैं, सेकंड पे कॉलेजनेजेस इन्वॉल्व होती हैं और थर्ड पे इलास्टेजेस इन्वॉल्व होती हैं। अब टिश्यू रिपेयर के दौरान कॉलेजन जो होता है ना वो फाइब्रोब्लास्ट से प्रोड्यूस होता है। अब वुंड कॉन्ट्रैक्शन मायोफाइब्रोब्लास्ट कराते हैं और जो कॉलेजन की प्रोडक्शन होती है वो फाइब्रोब्लास्ट कराते हैं। अगर कोई क्रॉनिक वुंड है और उसमें से ऊजिंग हुए जा रही है तो फॉरेन बॉडी की वजह से ऊज आउट करता है कोई भी क्रॉनिक वुंड।
जो मोस्ट कॉमन लोकल फैक्टर, ठीक है, जो सिस्टमिक फैक्टर था वो डायबिटीज़ था जिसकी वजह से पुअर वुंड हीलिंग हो रही थी, और लोकल फैक्टर में मोस्ट कॉमन इन्फेक्शंस होती हैं जिसकी वजह से आपकी जो वुंड हीलिंग होती है वो डिले हो जाती है। सब्सटेंस जो फाइब्रोब्लास्ट से रिलीज़ होता है that is amorphous substance. Amorphous substance fibroblast से रिलीज़ होता है और फाइब्रोब्लास्ट टिश्यू रिपेयर में आपके कोलेजन की प्रोडक्शन कराते हैं।